नमस्कार मैं सीमा मिस्रा फिर से आज आप लोगों के सामने उपसित हो गए। आज मैं आप लोगों के सामने खुद की लिखी हुई मोटी बेस्नल कभीता या सायरी आपका सकते हैं। लोग सामने पेस करने वाले हो आई ये चलते हैं हजारों मोती चाहिए एक माला पीरोने के लिए हजारों दीपक चाहिए एक थाली सजाने के लिए अनगिनत बूंद चाहिए एक समुंद्र तयार करने के लिए एक इस्त्री चाहिए एक घर बसाने के लिए आज की नारी सब प बाहर तक अपने परिवार से लेके बजार तक सब कुछ समाल लेती है। वो घर में अपने बच्चों अपने परिवार को लेकर खाना बनाने से लेकर जमिन सास्मान तक हवाय जहाँ जुडा कर भी दिखला सकती है। आज की नारी हाथों में छोलनी कलचुली नहीं, तलवार भी भांच कर दिखाती है नारी तू ही नारायनी, एक मा एक बच्चे को जन्म देती है, उसे पाल पोसकर बड़ा करती है एक मा बहन, भाभी, पत्नी, उसके बद नानी, दादी, हर किरदार निवाती, एक मा एक इस्त्री के रूप में वो एक इस्त्री का ही रूप है, कैसे सम्हाल लेती है एक इस्त्री, सब कुछ इस्त्री में कितनी सकती है इसलिए उसे दैविये रूप कहा गया है एक माँ जब अपने बच्चों की इतने प्यार से पालती है तो उसे सम्हालने के लिए चंडी का रूप ले लेती है उस पर अगर कुछ आफ़त आती है तो इसलिए नारी तू ही नारायनी वक्त हूँ वेवक्त हूँ बेखौफ हूँ वेवाक हूँ नारी की पहचान हूँ छोटी-छोटी खुसियों को भी खुसनुमा बना देती हूँ डरती नहीं किसी से भी मैं फिर भी दुस्मन बना लेती हूँ दुस्मनों की दुस्मन हूँ मैं फिर भी दोस्त बना लेती हूँ नकल नहीं करती हूँ मैं फैसर मेरी सान है जलने वाले मर जाते हैं खुश कैसे मैं रह लेती हूँ जिगर बड़ा है दिल में फिर भी सब को मैं भर लेती हूँ वैसे ही जैसे गागर में सागर को मैं भर देती हूँ, सौंदर से परिपूर्ण हूँ, मुझ में गुनों की खान है, इस्वर ने बनाया है मुझको, फिर भी खुद को समारती हूँ, खुद से बाते करती हूँ, हवा में मैं लह राती हूँ, खंड हूँ, अखंड हूँ, मैं पाखंड नहीं करती हूँ, कुद को खुश करके मैं जिन्दिगी को खुशनुमा बना देती हूँ, कोई नहीं है मेरा अपना, फिर भी मैं सबको दोस्त बना लेती हूँ, सबको लेकर चलती हूँ मैं, फिर भी दुस्मन बना लेती हूँ, मैं ही नारी की पहचान हूँ, धन् झाल झाल झाने वाट